जो प्रसाद के अंदर जो घृणा अपराध किया गया है, इसके लिए तो कठोर सज़ा है, तो इसलिए मौत की सज़ा है, इसमें इकरार किया जाए।
कि हम zakir naik भारत छोड़ करके भागा हुआ है और उससे प्रेरित होकर के हमने ऐसा कदम उठाया।
मैं तो कहता हूँ ऐसे लोगों पे शिकंजा कसना चाहिए। भारत का दुष्प्रचार कर रहा है ना, विदेशों में दुष्प्रचार कर रहा है, तोड़ना चाहता है, बांटना चाहता है। हमारे देश का जो है विजिलेंस डिपार्टमेंट है, सीबीआई डिपार्टमेंट है, इस पर तुरंत कार्रवाई करेगा।
जहर मिल जाता तो 40,000 लोगों ने वो प्रसाद पाया।
वो दिन काले अक्षर में लिखा जाता तो जी हमें पढ़ाया लिखाया कि ये बोलना है जी मैं मुस्लिम था इसलिए हमारे पर अटैक किया गया, जबकि वो खबर भी जांच पड़ताल करने से वो झूठी निकली।
मिलाने की कोशिश थी, मिला नहीं, ठीक है। इसके तार कहाँ तक जुड़ रहे हैं ये बात भी देखनी चाहिए। इसका मतलब इंटेलिजेंस हमारी बहुत बढ़िया है। फिर ले आओ ना zakir naik को, क्यों नहीं ला रहे?
यूट्यूब पे हैं, उसको बैन कर देना चाहिए।
बैन नहीं, उसको भी बाहर से ला के हवाला दे देना चाहिए। मिलावट जो मिलावट करे हुए भी, और वो तो प्रसाद में जहर मिलाना चाह रहे थे, उनको भी फांसी होनी चाहिए। 2014 के बाद मामला घना खराब हो गया।
जय श्री राम का नारा युद्ध घोष हो सकता है क्या?
क्या मुस्लिम कंट्री से कभी कैसी खबर आई, कोई ऐसी खबर कि बोलो अकबरुल्ला अकबरुल्ला नदी मारेंगे? नहीं आई ना। यहाँ क्यों जय श्री राम बुलवाने के ऊपर आदमियों को मार रहे हैं? तो मैं तो ये कहूंगा जो ज्यादा खा के मर रहा है ना उससे छीनो, और जो भूख से मर रहा है उसको दे दो। इन्हें इनको लुटा है और मजदूरों का शोषण किया है, सरकारों ने लुटवाया।
किसने लुटवाया फिर?
इसमें कांग्रेस भी शामिल है और बीजेपी भी शामिल है। संविधान को खत्म कराओ, मनुवादी स्मृति लाओ और हिंदू राष्ट्र बनाओ। सेकुलर था और सेकुलर रहेगा, ये हिंदू राष्ट्र नहीं बनेगा।
अरे जिससे मान लो मैंने कोई गलत काम किया और मुझे किसी ने उकसाया है, जहाँ से मुझे सहयोग मिल रहा है उसे और ज़्यादा फांसी दो।
दोस्तों नमस्कार। आज का मुद्दा जो हमारा है वो सर्व समाज और हर इंसान के लिए है। और जिस तरीके से मुक्तेश्वर मंदिर है Mumbai के अंदर, वहाँ पर जो एक भंडारा होता है, भंडारे के अंदर जो रिकॉर्ड पाए गए थे कि उसमें 40,000 लोगों ने वहाँ पर भंडारे का प्रसाद ग्रहण किया था। और उस समय जब वहाँ पर ATS का दौरा चल रहा था, उन्होंने कुछ छानबीन करनी थी, तो वहाँ पर कुछ ऐसे तत्व पाए गए जो उस भंडारे में जहर मिलाने की कोशिश कर रहे थे। और उन लोगों को एक पहाड़ी पर Mumbai के अंदर उनको प्रशिक्षण भी दिया गया था कुछ बम विस्फोट करने के। तो हम जनता के बीच में आए हैं, जनता से जानेंगे कि ये जो उन्माद फैल रहा है वो क्यों है और क्या वजह है। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम ललित मालकोटी है।
तो इस जो प्रसाद के अंदर जहर मिलाने की जो बात चली है, पूरा जो बड़े बड़े मीडिया हाउस हैं वो शांत बैठे हैं। अगर ये किसी और धर्म से लेकर रिलेटेड होती तो इस पर कितना बड़ा एक्शन हो सकता था?
देखिए, सभी मीडिया में एकता नहीं है, मैं साफ कहना चाहता हूँ, इसमें कुछ पक्ष करते हैं, कुछ विपक्ष निपक्ष रहते हैं। मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, ये जो प्रसाद के अंदर जो घृणा अपराध किया गया है, इसके लिए तो कठोर सज़ा है, इसको तो बख्शा ही नहीं जाए, क्योंकि कई लोगों के जान माल की हानि है। मैं ये कहना चाहता हूँ, अब लोग जो जो अब कुसंगति अपना रहे हैं वो बहुत ही गलत है, इस देश के लिए तरक्की करने में घातक है। इसीलिए इस पर सरकार को, मैं तो बार बार सरकार से अपील करता हूँ आपके माध्यम से, कानून सख्त बने, कानून सख्त बने। जो ऐसी हरकतें करने वाले लोग हैं अगर उनको एक बार सज़ा दे दी जाए तो मैं कहता हूँ कि इससे अपराध में थोड़ा कम आएगी। और जो लोगों की इसमें अगर सीधा फांसी मौत की सज़ा हो, क्योंकि वो दूसरे की भी तो जीवन लीला ले रहे हैं, हर रहे हैं, तो इसलिए मौत की सज़ा इसमें इकरार किया जाए तो इसी से हमारा देश में थोड़ी सी डर होगा, भावना होगी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
पर इसके साथ मैं ये कहना चाहता हूँ, कानून के बुद्धिजीवी और मेडल जो है वापसी करने वाले गैंग इन चीज़ों में नहीं बोलते और ना ही बोलेंगे, क्योंकि उन्होंने एक पक्ष चला रखा है कि किसी भी तरह से मोदी सरकार को डाउन किया जाए। मोदी सरकार में जो इतनी तरक्की हो रही है वैज्ञानिक की, साइंस की, विकास की, तो इसका मतलब है कि वो नहीं चाहते इस देश को तरक्की करे। तो अगर उन पर भी एक्शन लिया जाए, गोल्ड मेडलिस्ट के जो हमारे लोग हैं, जो अपने मेडल वापसी करने वाले गैंग हैं, और जितने भी हमारे, देखो आप कितनी हैरानी होती है, हमारे देश में बने, नाम पाया, नाम कमाया, पैसा कमाया, अब क्या है कि अपनी नकली पब्लिसिटी पाने के लिए लोग इसी सतकंडे पे आ गए हैं कि वन साइड ही वो बोलते हैं। उनको या तो वन साइड की मेजोरिटी लगती है, वो हिंदुओं को एक तरफ दरार करके एक ही पक्ष का साथ देते हैं।
तो अभी ATS ने चार्जशीट दाखिल कर दी है और चार्जशीट के अंदर उन्होंने कुछ पॉइंट हाईलाइट किए हैं, उनमें से कुछ लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। तो उन्होंने ये भी कबूला है कि हम zakir naik जो एक बंदा है जो भारत छोड़ करके भागा हुआ है और उससे प्रेरित होकर के हमने ऐसा कदम उठाया, और वो भी YouTube video के माध्यम से। तो ऐसे लोगों पर भी भारत सरकार को क्या एक्शन लेना चाहिए?
मैं तो कहता हूँ ऐसे लोगों पे शिकंजा कसना चाहिए। जब बड़े बड़े नोट लेके भागे थे यहाँ से, उनको गिरफ्तार कर रहे हैं बिजनेसमैनों को, तो ये कौन सी खेत की मूली है? इसको भी विदेश से कहीं भी गिरा दिया तो भारत का दुष्प्रचार कर रहा है ना, विदेशों में दुष्प्रचार कर रहा है, इंडिया में दुष्प्रचार कर रहा है। इसके जगह जगह उन पर जो इनके वो बने हुए हैं, क्या कहते हैं, मदरसे बने हैं, वहाँ पर भी गलत प्रचार कर रहे हैं, मस्जिदों में भी गलत प्रचार कर रहे हैं। देश को वो तोड़ना चाहता है, बांटना चाहता है। मैं कहता हूँ मुस्लिम भाइयों, हम हिंदू मुस्लिम एक है, शुरू से देख लो, हर आज़ादी में सबने एकता से लड़ी है, आज़ादी पाई है। उस आज़ादी को क्यों खोना चाहते हो कुछ चंद भर मुट्ठी भर लोगों से? आप सब समझदार हो, आपको एक होना चाहिए सबको। ऐसे लोगों पर मुँह का तमाचा मारना चाहिए, उसका विरोध करना चाहिए आप लोगों को कि हम ऐसे लोगों के साथ उनकी बातें ना सुने, ना उनके पास को अपना भटकने दें। और जो हमारी सरकार ने इन पर जो पकड़े गए, गिरफ्तार किए कुछ लोगों को, इनसे गहन पूछताछ चलेगी, गहन पूछताछ में और भी कई तथ्य सामने आएंगे। और मैं कहता हूं कि हमारे देश का जो है विजिलेंस डिपार्टमेंट है, सीबीआई डिपार्टमेंट है, इस पर तुरंत कार्रवाई करेगा।
सरकार को ऐसे लोगों पर क्या एक्शन लेना चाहिए? क्योंकि वहाँ पर अगर प्रसाद के अंदर जहर मिल जाता तो 40,000 लोगों ने वो प्रसाद पाया, तो बहुत बड़ा एक नरसंहार होता है।
ये एक बहुत बड़ी दुर्घटना घटती है।
और ये लगता है साहब वो दिन काले अक्षर में लिखा जाता, क्योंकि मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखो ये जो प्रसाद को भी नहीं बख्श रहे लोग। पहले तो वैसे वक्त माओ लिंचिंग में हम बख्शते नहीं थे, एक दूसरे को दिखाते थे। हमने कई बार धर्म में पाया, आपके न्यूज़ द्वारा सुना, आपके न्यूज़ के चैनल में कई बार आप लोगों से पता चला है कि कई लोग खेलते थे वहाँ पर, बच्चे खेलते थे, वो उनको जाके मारते थे और जाके जब उनसे कोई बात होती थी वो कहते जी हमें, जब सच्चाई जाती थी उसके अंदर तो ये बताते जी हमें पढ़ाया लिखाया गया, ये बोलना है जी मैं मुस्लिम था इसलिए हमारे पर अटैक किया गया, जबकि वो खबर भी जांच पड़ताल करने से वो झूठी निकली। तो ऐसे झूठे उसमें बचना चाहिए जो ऐसे झूठे प्रचार कर रहे हैं। और मैं तो चाहूँगा हमारे कानून के सबसे बड़े अध्यक्ष हैं या जो कानून मंत्री हैं रविशंकर जी, वो तो पूरी एक बैठक बिठा के एक ऐसा कानून नया लाए। पूरी बहुमत में सरकार है, कोई डरने की बात नहीं है। मैं तो ये कहता हूँ कि आप पूरे एक कानून ऐसा लेके आओ कि देश एक कानून में बन जाए और सबको समान इज्जत और सबको समान कानून नियम मिल सके।
ठीक, धन्यवाद। आप क्या सोचते हैं जो 40,000 लोगों के साथ अगर प्रसाद में मिल जाता?
एक मिनट, समझ गया, मैं समझ गया। मिलाने की कोशिश थी, मिला नहीं। मिलाने से पहले वो पकड़े गए। क्या उनके पास पॉइजन मिला? मिला?
मिला है तभी तो ATS ने ये दावा किया है अपने चार्जशीट में।
वो बंद हो गए, वो बंद हो गए।
हाँ,
ये बात रह गई, ये बहुत गलत है। ठीक है, इसके तार कहाँ तक जुड़ रहे हैं ये बात भी देखनी चाहिए। ठीक है,
क्योंकि ये एक हर नागरिक के साथ हो सकता है, क्योंकि हर आदमी कहीं ना कहीं कोई मंदिर जाता है, कोई गुरुद्वारा जाता है, तो कोई मस्जिद जाता है। अगर इस तरह के तत्व अगर बढ़ेंगे तो आगे क्या होगा?
इसका मतलब इंटेलिजेंस हमारी बहुत बढ़िया है। प्रसाद में जहर मिलाने से पहले उनको रेड हैंड पकड़ लिया। इंटेलिजेंस बहुत तगड़ी।
एक बात और मैं जानना चाहूँगा, जो ATS ने चार्जशीट दाखिल की है उसके अंदर कहा है कि उस जो लड़का है उसने एक्सेप्ट किया है कि जो zakir naik है उसकी वीडियो देख करके मैं प्रेरित हुआ हूँ, तब मैंने ऐसा कदम उठाने के लिए मैं खड़ा हुआ।
It may be possible, ये हो सकता है। फिर ले आओ ना zakir naik को, क्यों नहीं ले रहे? ले उसको,
तो क्या करना चाहिए? जो zakir naik की सबसे पहला कदम यह है कि वीडियो जो फेसबुक या यूट्यूब पे है उसको बैन कर देना चाहिए।
बहन बहन नहीं, उसको भी बाहर से ला गए हवाला दे देना चाहिए,
क्या कहेंगे ऐसे लोगों के लिए जो फांसी की सजा
फांसी की सजा। बिल्कुल। मिलावट, जो मिलावट करें हुए भी, और वो तो प्रसाद में जहर मिलाना चाह रहे थे, उनको भी फांसी होनी चाहिए। और जो दूध दाद में इनमें मिलावट करें, घी में इनमें, इनको भी फांसी की सजा होनी चाहिए।
होनी चाहिए।
बिल्कुल।
फिर एक तंत्र खड़ा हो जाएगा जिस तरीके से अभी खड़ा हुआ है कि मॉब लिंचिंग और जय श्री राम के लिए, तो फिर एक खड़ा हो जाएगा कि ऐसे लोगों को फांसी क्यों?
आओगे आओगे आप ठिकाना आओगे, मैंने समझ गया आप ठिकाना आओगे। सेकुलर अवार्ड वापसी गैंग, ये सब कहोगे ना। क्या ये अवार्ड वापसी कांग्रेस के टाइम में नहीं हुए?
सबसे ज्यादा तो 2014 में दिखाई दी है।
उससे पहले एक भी अवार्ड वापस नहीं हुआ क्या बोलो? कांग्रेस के टाइम भी अवार्ड वापस हुए हैं। 2014 के बाद मामला घना खराब हो गया, उन अवार्ड वापस किए।
जो अभी अवार्ड वापसी गैंग जो पहले 2014 में आया था, उसे पूरे वर्ल्ड लेवल की मीडिया उसे कवरेज कर रही थी और वही उन्होंने अब 2019 में करके दिखाया है।
वो अपनी जगह बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है।
कैसे सही है?
जब उनकी पूछ नहीं हो रही, अवार्ड वापसी करेंगे वो
जय श्री राम, जय जय श्री राम युद्ध घोष हो सकता है क्या?
है?
जय श्री राम का नारा युद्ध घोष हो सकता है क्या?
ऐसा है, इंडिया हिंदू बाउल है, हमारे हिंदू भाई मुस्लिम कंट्रियों में बहुत काम कर रहे हैं। क्या मुस्लिम कंट्री से कभी कैसी खबर आई, कोई ऐसी खबर कि बोलो अकबरुल्ला अकबरुल्ला नदी मारेंगे? नहीं आई ना। यहाँ क्यों जय श्री राम बुलवाने के ऊपर आदमियों को मार रहे हैं? आप इन बातों को क्यों नहीं सोचते?
तो वो भी तो कम से कम कहीं ना कहीं उस जड़ पे भी तो जाओ। जो बंदा मरने के लिए तैयार है वो जाता है, चोरी करता है, मरने के लिए तैयार हो जा रहा है, क्यों?
कौन सी चोरी में
क्यों? झारखंड में हुआ और उसके बाद आपके कानपुर में और बाकी कई जगह ऐसे मामले आए जो फेक जय श्री राम के नारे लगा करके FIR कराई गई।
मैं ये भाई परस छीन के भाग रहा है, आप इसको मार दोगे? कानून नहीं है देश
क्यों कर रहा है, क्यों कर रहा है ऐसा? ये
में, इसकी मजबूरी होगी।
क्या मजबूरी?
ये बेरोजगार है, इसको भी चाहिए खाने को, तो आप इसको मार दोगे क्या?
तो दूसरे के थाली से खाना चुराना कानून का उसमें आता है क्या?
कानून नहीं है क्या? नहीं आता।
फिर दूसरे की जेब से हाथ निकालो।
मजबूरी में आदमी कर, फिर उसको मार दोगे? ये इलाज है क्या? देश में कानून भी है, पुलिस है, कोर्ट है।
कुछ केस तो ऐसे भी पाए गए ना, कुछ केस तो ऐसे भी पाए गए जो फेक थे।
मैं भाई को बताऊं, एक आदमी ज्यादा खाने से मर रहा है और एक भूख से मर रहा है, तो मैं तो ये कहूंगा जो ज्यादा खा के मर रहा है ना उससे छीनो, और जो भूख से मर रहा है उसको दे दो।
हाँ,
ठीक है। इस देश में क्या है, 120 घराने हैं।
तो बीजेपी सरकार ने किया तो अब जो बजट लेके आए उसमें यही तो किया है।
मेरी बात सुनो एक मिनट, कुछ नहीं किया इसने, मैं बताऊं क्या करा, आप बताऊं ना इसने क्या किया है। इस सरकार ने क्या है, 120 घरानों के लिए वो उंगलियों में गिने जा सकते हैं, अंबानी, अडानी, टाटा, बिरला, डालमिया, सिंघालिया, इनके पास 120 घरानों के पास देश की 80% प्रॉपर्टी है। वो कैसे है, किसी ने पता करा? हमारी जो एक मिनट सुनो ना, 4 साल में नहीं, पहले से तैयारी है, लेकिन इसमें बढ़ गई ज्यादा।
तो क्या 4 साल में ही हो गई फिर? हाँ,
ये कैसा हुआ? हमारी राष्ट्रीय संपदाएं, प्राकृतिक संपदाएं, इन्हें इनको लूटा है और मजदूरों का शोषण किया है, सरकारों ने लुटवाया।
किसने लुटवाया फिर?
इसमें कांग्रेस भी शामिल है और बीजेपी भी शामिल है।
और बीजेपी कुछ ज्यादा ही शामिल होगी।
5 साल में हो गई।
क्यों?
अडानी क्या 4-4 साल में पैदा हो गए?
12 साल हो गए इनके राज को, 5 कैसे हो गए? अभी नहीं का प्रोपेगेंडा चलाओगे क्या? 12 साल हो गए इनके, 12-13 साल है, 7 साल है। वाजपेयी जी ये कहाँ जाएंगे? वैसे वाजपेयी बढ़िया नेता थे, सेकुलर आदमी थे, लेकिन आरएसएस की बीजेपी की सोच क्या है? लोगों को धर्म और जाति के नाम पर बांटो, राज करो, संविधान को खत्म कराओ, मनुवादी स्मृति लाओ और हिंदू राष्ट्र बनाओ। लेकिन देश सेकुलर है, सेकुलर था और सेकुलर रहेगा, ये हिंदू राष्ट्र नहीं बनेगा।
बहुत बहुत धन्यवाद। 40,000 लोग मंदिर में प्रसाद पाते हैं, उसमें प्रसाद में जहर मिलाने की कोशिश की, ATS ने उन लोगों को पकड़ा है Mumbai के अंदर मुक्तेश्वर।
तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा दंड दो, उनको ज़्यादा से ज़्यादा दंड दो, आगे से उनको फांसी की सज़ा दो।
क्या दंड होना चाहिए?
अगर हमारे प्रसाद में, खाने पीने में अगर कोई भी मिलावट करता है, प्रसादी का किसी भी तरह के खाने में मिलावट करता है और वो पकड़ा जाता है, तो उसको डायरेक्ट फांसी की सज़ा दो, फांसी की सज़ा दो। और जो मिला रहा है उसे भी दो, जहाँ से बन के आ रहा है, जहाँ से तैयार होकर आ रहा है, उसके लिए और डबल सज़ा दो, उसकी प्रॉपर्टी को जब्त करो और फांसी की सज़ा दो उसे।
तो एक बात बताइए कि जो ATS ने चार्जशीट दायर की है दाखिल, उसमें पाया है कि जो लड़के थे वो कह रहे हैं कि हम zakir naik से प्रेरित थे, उनकी वीडियो देख करके हमने ऐसा काम किया, तो क्या लगता है कि उन पर भी कार्रवाई होनी चाहिए?
अरे जिससे मान लो मैंने कोई गलत काम किया और मुझे किसी ने उकसाया है, जहाँ से मुझे सहयोग मिल रहा है, उसे और ज़्यादा फांसी दो, उसे और ज़्यादा फांसी की सज़ा दो, उससे प्रॉपर्टी उसकी जब्त करो। ये कोई नया नहीं होना चाहिए, ये सबके साथ होना चाहिए। जो भी किसी भी धर्म जाति से, किसी से भी मजहब से हो, छोटा हो बड़ा हो, सबके लिए कानून बराबर होना चाहिए।